तो लीजिए my lovely friends, आपके लिए आज छोले भटूरे की रेसिपी है। तो पूरी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है, यहाँ पे छोलों की भी और भटूरों की भी, और कितने जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं, कोई ताम झाम नहीं, और इतने टेस्टी बन के तैयार होंगे कि बाहर के छोले भटूरे तो खाना भूल ही जाओगे और घर में ही बनाओगे और एंजॉय करोगे अपनी फैमिली के साथ में।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को।
तो सबसे पहले हम भटूरे का आटा यहाँ पे लगा के रखेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें भटूरे बनाने के लिए एक बाउल ले लेना है और बाउल में चार चम्मच यहाँ पे आप सूजी ले लीजिएगा, मोटी हो पतली हो सब चलेगी। और इसे थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से घोल बना लीजिएगा ताकि सूजी थोड़ी सी फूल जाए। तो पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे लीजिए एक बाउल और उसमें ऐड कीजिए दो कप मैदा। मैदा ले लीजिए, आप अपने अनुसार ले लीजिएगा, ज़्यादा बना रहे हैं कम ले रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे दो कप मैदा के अनुसार सब कुछ आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक चम्मच चीनी, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा हमने डाला है baking powder. और इसमें ऐड कर देंगे रिफाइंड ऑयल, दो से तीन चम्मच के बराबर डाल दीजिएगा और इसको अच्छे से मिला दीजिएगा। रिफाइंड ऑयल से भटूरों में सॉफ्टनेस बहुत अच्छी बनी रहती है, इसलिए हमने इसमें ऐड किया है। तो अब यहाँ पे हमने चार चम्मच इसमें ऐड की है दही। तो दही डाल दीजिएगा चार चम्मच और इसे अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से मिला लीजिएगा। और फिर इसमें डाल दीजिएगा जो हमारा ये सूजी का जो हमने घोल बना के तैयार किया था, तो बहुत अच्छे से ये फूल चुकी थी। तो अब इसको इसमें डाल के अच्छे से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के भटूरे के इस आटे को इस तरीके से लगा लीजिएगा। तो आटा जो है हमारा सॉफ्ट ही होना चाहिए, जैसा हम रोटी के लिए बनाते हैं उस तरीके का होना चाहिए। तो अब इस पे हमने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया है और अब इसे हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ओनली आधा घंटा, ज़्यादा हमें नहीं रखना। आधे घंटे में बहुत परफेक्ट आपके भटूरे बनके तैयार होंगे। तब तक हम कर लेते हैं छोलों की तैयारी। तो यहाँ पे हमने गैस पे चढ़ाया एक कुकर और कुकर में हमने रात भर छोलों को, जो काबुली चने होते हैं, फुला के रखा था और उसे दो से तीन पानी अच्छे से धो के और तब हमने इसमें कुकर में डायरेक्ट ऐड कर दिया है और पानी यहाँ मैंने तीन कप इसमें डाला है। अब चाहिए बाहर के जैसा टेस्ट अगर छोलों में, तो ऐड कर दीजिए कुछ ड्राई स्पाइसेस, तो बिल्कुल बाहर के जैसे आपके ये छोले बनके तैयार होंगे। तो दो से तीन लौंग डाल दीजिए, इलायची डाल दीजिए, दो तेज़पत्ता डाल दीजिए, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा डाल दीजिए, बड़ी इलायची डाल दीजिए एक। इस तरीके से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा बाहर के जैसे। और स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दीजिए ताकि जब हम इसको सीटी लगाएंगे तो जल्दी छोले सीज जाए। और लास्ट में थोड़ा सा तेल डाल दीजिएगा ताकि कुकर से पानी बाहर ना निकले। अब यहाँ पे चार से पाँच सीटी लगा दीजिएगा। पहली सीटी आने दीजिएगा हाई फ्लेम पे और जो चार सीटी होएगी ना उसको आप लगा दीजिएगा लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं सीटी आ चुकी है। अब इस कुकर को आप ठंडा होने दीजिए, तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं।
तो अब हम Gravy बनाएँगे। तो Gravy बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे एक पैन चढ़ा लीजिए और उसमें ऐड कर दीजिए मस्टर्ड ऑयल और मस्टर्ड ऑयल में ये सारे ड्राई स्पाइसेस लगेंगे। तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दी है। तो एक मिनट तक इसे अच्छे से पकने दीजिए। जब एक मिनट अच्छे से ये पक जाए, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन, जिसको मैंने रफली ही चॉप कट करके रखा है। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ अदरक डाल देंगे, ये भी रफली चॉप है। तो अब लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक पकने दीजिए। जब कलर चेंज हो जाए तो यहाँ पे अब ऐड कर दीजिए प्याज। तो चार से पाँच प्याज ले लीजिए, उसे बारीक कट कर लीजिए, या तो अगर आपके पास चॉपर है तो चॉपर में चॉप कर लीजिए, समय बचता है। तो मैंने यहाँ पे चॉप करके डाली है। तो अब यहाँ पे इसको भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो चेंज हो चुका है प्याज का पूरा कलर। तो अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर एक से दो। और इसे अच्छे से प्याज के साथ मिला लेंगे और स्वाद अनुसार यहाँ पे मैंने इसमें नमक डाल दिया है। तो नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला के इसे ढक के पकाएँगे दो मिनट तक, ताकि जो हमारी टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन मैंने अब यहाँ से हटाया। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम अपने सारे मसाले। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे हल्दी, धनिया मसाला, लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली है, और इसमें ऐड करेंगे हम गरम मसाला। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च जो है वो पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तभी डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए हमने यहाँ पे ऐड किया है। तो अब इसमें हम साथ ही में थोड़ा सा पानी डाल देंगे वन फोर्थ कप के बराबर, और इसलिए हमने ऐड किया है ताकि हमारे जो मसाले हैं बहुत अच्छे से पक जाए, जले नहीं Gravy के साथ। तो अब यहाँ पे ढक दीजिए और दो मिनट तक इसे अच्छे से पका लीजिए। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, जो हमारा पानी था मसालों का वो सूख चुका है, यहाँ देख सकते हैं। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो इस तरीके से आप लंबी शेप में इसे कट कर लीजिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ज़्यादा तीखी भी नहीं बनती है। तो इस तरीके से अब लास्ट में हमने इसमें ऐड कर दिया है छोले। तो छोले यहाँ पे हमारे सीज चुके थे, चार से पाँच सीटी हमने लगा दी थी। कुकर जब ठंडा हुआ तो हमने डायरेक्ट इसमें ऐड कर दिया है। और यहाँ हमने छोलों का पानी फेंका नहीं है, क्योंकि छोले के पानी में बहुत अच्छा फ्लेवर रहता है सारे ड्राई स्पाइसेस का, तो पानी के साथ ही इसको ऐड कर दीजिएगा। और यहाँ पे इसे कवर कर दीजिएगा और 10 मिनट तक लो फ्लेम पे इसे अच्छे से पकने दीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ हमारे छोले बन के तैयार हो चुके हैं। मैंने इसमें कोई एक्स्ट्रा पानी नहीं डाला। मैंने जो छोलों में तीन कप पानी डाला था उसी तीन कप पानी में ये बहुत अच्छे से बन चुके हैं। अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो आप पानी उस स्टेज पे ऐड कर लीजिएगा।
जब हम इसमें छोले ऐड करेंगे ग्रेवी में। तो इस तरीके से हमने एक दाना उठा के देख लिया है तो दाना बहुत अच्छे से सींच चुका है। तो अब इसमें ढेर सारा धनिया डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है धनिया का तो। और इस धनिया को अच्छे से इन छोलों में मिक्स कर दीजिए। और यहाँ पे कंसिस्टेंसी भी देख लीजिए, परफेक्ट बन के तैयार हुई है। इस तरीके से थोड़े से इस करछी से दानों को थोड़ा सा मैश कर दीजिए, जो हमारी जो ग्रेवी की थिकनेस है ना वो और अच्छी हो जाती है। तो यहाँ पे अब हमारे छोले बन के तैयार है। तो अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे जो भटूरे का आटा है वो भी सेट हो चुका है, आधा घंटा हो चुका है। तो आधे घंटे बाद इस तरीके से थोड़ा सा हाथों से इसको अच्छे से मिला दीजिए और फिर एक प्लेट लीजिए और सारी जो लोई है हमारी इस तरीके से बना बना के रख लीजिए। तो हमने यहाँ पे सारी लोई भटूरे की बना के रख ली है। तो अब इसे एक कपड़े से ढक के रख लीजिए और एक एक बनाना स्टार्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे हमने चकले पे एक लोई ली और इस तरीके से हमने बेल दिया। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल पतला सा बेलना है। तो यहाँ गैस पे कढ़ाई में हमने रिफाइंड ऑयल चढ़ा दिया था, वो अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इस तरीके से भटूरा डाल दीजिए और फिर छलनी की मदद से ऊपर इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा तेल डालते रहिए ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो आप देख सकते हैं कि आधे घंटे के अंदर ही ये भटूरा कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, अगर आप इस तरीके से इस भटूरे को बनाएंगे तो आपका डेफिनेटली श्योर कि आपके परफेक्ट भटूरे बन के तैयार होंगे। तो बना डालिए इन छोले भटूरों को बहुत इजी तरीके से। पूरी रेसिपी देखिएगा, बहुत इजी है बनाना। यहाँ पे आप भटूरे की सॉफ्टनेस देख सकते हैं और आपके छोले भी कितने लाजवाब बन के तैयार हुए हैं। लुक्स परफेक्ट, यमी। तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.